नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने Aadhaar card me फादर्स का नेम चेंज कैसे करेंगे, अपने पिता का नेम चेंज कैसे करेंगे। दोस्तों, अगर आपके Aadhaar card में आपके पिता का नाम गलत है तो इस वीडियो में आपको लास्ट तक बने रहना है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप अपने Aadhaar card में पिता का नाम चेंज कैसे करेंगे। दोस्तों, इसके लिए आपको ना तो आधार सेंटर जाना है, आप अपने घर पर ही अपने Mobile phone se अपने Aadhaar card में पिता का नाम चेंज कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, बिना देरी किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कीजिए हमारे वीडियो सबसे पहले पाने के लिए।
इसके लिए आपको सबसे पहले अपने Mobile phone में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है और उसके बाद आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है U I A D I, ये लिखकर आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। जैसे आप ये लिखकर सर्च करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब आपको यहाँ पर पहले नंबर पर जो वेबसाइट दिखाई दे रही है इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा Aadhaar card की स्थिति जाने, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस तरह से एक नया पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जिसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको अपना आधार नंबर फिल कर देना है और उसके बाद आपको जो ये कैप्चा दिखाई दे रहा है इस कैप्चे को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना Aadhaar card नंबर फिल कर दिया है। अब आपको यहाँ पर जो ये कैप्चा दिखाई दे रहा है ये कैप्चा आपको सेम यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद आपको लॉगिन विद ओटीपी इस पर आपको क्लिक कर देना है। जिसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके Aadhaar card के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक होगा उस पर एक ओटीपी आएगा उस ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी फिल करने के बाद आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जिसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से पेज ओपन होगा। अब दोस्तों, अपने Aadhaar card में अपने पिता का नाम चेंज करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एड्रेस अपडेट का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा अपडेट आधार ऑनलाइन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जिसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से पेज ओपन होगा। अब आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा प्रोसीड टू अपडेट आधार, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको एड्रेस सेलेक्ट कर लेना है और उसके बाद आपको प्रोसीड टू अपडेट आधार इस पर क्लिक कर देना है।
तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको आपके आधार कार्ड की डिटेल देखने को मिल जाएगी, जैसे आपके पिता का पुराना नेम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, आपका एड्रेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नेम चेंज करने के लिए एक ऑप्शन मिलेगा केयर ऑफ का, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नेम फिल कर देना है। अगर आप लड़के हैं तो आपको यशो लगाना है और अगर आप लड़की हैं तो आपको यहाँ पर डू लगाकर अपने पिताजी का नेम फिल कर देना है। अब यहाँ पर आपने अपने पिताजी का नेम जो इंग्लिश में फिल किया है वही आपको नीचे हिंदी में देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको कुछ करेक्शन करना पड़ेगा, जैसे यहाँ पर यशो लिख कर आ रहा है तो यहाँ पर आपको अपने आप यहाँ पर आत्मज लिख देना है। दोस्तों, अगर आपके आधार कार्ड में जो एड्रेस पड़ा हुआ है उसमें आपको कुछ गलती लग रही है या कुछ कमी है तो आप अपने आधार कार्ड में एड्रेस भी यहाँ से सुधार कर सकते हैं। एड्रेस सुधार करने के लिए आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाएगा हाउस बिल्डिंग अपार्टमेंट, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपने विलेज का नेम फिल कर देना है। दोस्तों, जैसे ही आप अपने गांव का नेम यहाँ पर इंग्लिश में फिल कर देंगे और वही नेम आपको नीचे ऑटोमेटिक हिंदी में देखने को मिल जाएगा। अगर हिंदी में जो नाम पढ़कर आ रहा है उसमें आपको कुछ गलती लग रही है तो आप उसे सुधार कर सकते हैं। उसके बाद आपको नीचे आना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा पिन कोड का, यहाँ पर आपको अपनी एरिया का पिन कोड फिल कर देना है। जिसे आप अपनी एरिया का पिन कोड फिल कर देंगे तो आपको यहाँ पर आपका राज्य और आपका डिस्ट्रिक्ट देखने को मिल जाएगा। और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा विलेज टाउन सिटी का, यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपना गांव सिलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको अपने गांव का नेम सिलेक्ट कर लेना है। जैसे यहाँ पर आप अपने गांव का नेम सिलेक्ट कर लेंगे तो आपके गांव का पोस्ट ऑफिस जो भी होगा वो यहाँ पर ऑटोमेटिक फिल होकर आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा
Select valid supporting document type, यानी इसका मतलब यह है कि
दोस्तों, अगर आप अपने आधार कार्ड में पिताजी का नेम करेक्शन करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी और उन डॉक्यूमेंट को आपको यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा। जैसे आपका जाति प्रमाण पत्र हो गया, निवास हो गया, आपका लेबर कार्ड हो गया इत्यादि। अगर इनमें से आपके पास कोई भी एक डॉक्यूमेंट है तो उसकी आपको फ़ोटो खींच के पीडीएफ फाइल बना लेनी है और उसके बाद आपको select valid support document type यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको कोई भी एक डॉक्यूमेंट सिलेक्ट कर लेना है। अगर आपके पास निवास प्रमाण पत्र है तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा फ़ोटो आईडी कार्ड, यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा डोमिसाइल सर्टिफिकेट का, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। और अगर आपके पास जाति प्रमाण पत्र है तो आपको थोड़ा नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा S C S T O B C certificate issue by central government, तो आपको ये सिलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पर डोमिसाइल सर्टिफिकेट ये वाला सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसके बाद आपको ओके पर क्लिक कर देना है। जिसे आप ओके पर क्लिक कर देंगे, उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा view details and upload document, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको कंटिन्यू अपलोड यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको मीडिया में चले जाना है। जिसे आप मीडिया में चले जाएंगे, अब यहाँ पर आप जो भी डॉक्यूमेंट अपलोड करना चाहते हैं और उस डॉक्यूमेंट की आपने पीडीएफ फाइल बनाई होगी और वो पीडीएफ फाइल आपने जहाँ भी रखी हो वहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद वह पीडीएफ फाइल यहाँ पर कुछ इस तरह से अपलोड हो जाएगी और उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको आपने अपने Aadhaar card में अपने पिताजी का जो न्यू नेम फिल किया होगा वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और आपका एड्रेस यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आपने यहाँ पर कुछ कमी कर दी है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट का, इस पर क्लिक करके आप उसे सुधार कर सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा नेक्स्ट का, यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा। अब यहाँ पर आपको अब यहाँ पर आपको अपने Aadhaar card में अपडेट करने के लिए कुछ फ़ी पेमेंट करनी पड़ेगी। जैसे यहाँ पर लिख कर आ रहा है you will be charged R S पचास rupees to process the online update request, यानी इसका मतलब यह है कि अगर आप अपने Aadhaar card में अपने पिताजी का नेम या एड्रेस चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको यहाँ पर पचास रुपये पे करने पड़ेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है और उसके बाद आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्लीज़ सिलेक्ट पेमेंट ऑप्शन, तो यहाँ पर आपको कोई भी एक पेमेंट ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको नीचे आना और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मेक पेमेंट का, यहाँ पर क्लिक कर देना है। जिसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का पेज ओपन होगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे पेमेंट करने के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जैसे UPI, wallet, net banking, debit card. आप यहाँ पर जिससे भी पेमेंट करना चाहते हैं उससे आपको यहाँ पर पेमेंट कर देना है।
आप यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने यहाँ पर अपना पेमेंट कर दिया है और यहाँ पर सक्सेस लिख कर आ रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डाउनलोड एक्नॉलेजमेंट, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपकी पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगी कुछ इस तरह से। और इस पीडीएफ फाइल में आपको आपका सर्विस रिक्वेस्ट नंबर और आपने अपने आधार कार्ड में अपने पिताजी का जो नेम चेंज किया है वो और पुराना वाला नेम आपको देखने को मिल जाएगा। दोस्तों, इसी तरह आप अपने Mobile phone se घर बैठे अपने आधार कार्ड में अपने पिताजी का नेम चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like, share and YouTube channel को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।